Welcome to Surender Maths. आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन 1 के पार्ट 4 और 5। पार्ट 4 में क्या कहता है, sine thirty plus tan forty five minus cosecant sixty. हम इसकी वैल्यू रख लेते हैं। साइन थर्टी क्या होगा, one by two, tan forty five one minus cosecant sixty क्या होता है, साइन सिक्सटी का उल्टा। साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, root three by two. Sine sixty root three by two यानी cosecant sixty root three by two का अपोजिट होगा। रूट थ्री बाई टू का उल्टा क्या हो जाएगा, two by root three. Secant thirty, secant thirty क्या होता है, कोस थर्टी का उल्टा। कोस थर्टी क्या होता है, कोस थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू। तो ये क्या हो जाएगा, two by root three plus cos sixty क्या होता है, one by two plus cot forty five कितना होगा, वन। तो ये हमने इन सभी की वैल्यू पुट कर दिया। अब वैल्यू पुट करने के बाद क्या करेंगे, ऊपर वाली जो टर्म्स है, न्यूमरेटर में जो टर्म्स हैं सभी, इनका एलसीएम लेंगे। डिनोमिनेटर में जितने टर्म्स हैं उन सभी का एलसीएम लेंगे। तो ऊपर एलसीएम कितना आएगा, टू रूट थ्री, क्योंकि दोनों यही टर्म है ना। तो एलसीएम क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है। लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या होगा, जो जिस जो दोनों के टेबल के इसमें आए, तो टू रूट थ्री। अब टू रूट थ्री को टू से डिवाइड करें कितना बचेगा, रूट थ्री, यानी रूट थ्री की वन से मल्टीप्लाई होगी तो कितना आएगा, रूट थ्री प्लस फिर क्या हो जाएगा, यहाँ कुछ भी नहीं है तो वन की डिवाइड करेंगे टू रूट थ्री से कितना आएगा, two root three. Two root three की वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ भी कितना आ जाएगा, two root three minus root three को डिवाइड करेंगे टू रूट थ्री से कितना आएगा, टू, टू के टू से मल्टीप्लाई फोर, तो ये हो जाएगा ऊपर न्यूमरेटर का सॉल्यूशन अपॉन में। यहाँ भी एलसीएम कितना आएगा, two root three, root three से इसको भाग करेंगे दो, दो की दो से मल्टीप्लाई चार, दो से भाग करेंगे तो रूट तीन, रूट तीन की एक से मल्टीप्लाई रूट तीन प्लस यहाँ हो जाएगा टू रूट थ्री। अब टू रूट थ्री से टू रूट थ्री दोनों कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि डिवाइड में है ना, तो इनके डिनोमिनेटर दोनों के कैंसिल हो जाएंगे। ऊपर क्या बचेगा अब, रूट थ्री और रूट थ्री आपको पता है यहाँ कुछ भी नहीं है तो ये मान सकते हैं वन है, यहाँ रूट थ्री है, यहाँ रूट थ्री है, तो बाहर वाली टर्म्स ऐड हो जाते हैं टू प्लस वन, और रूट थ्री का रूट थ्री सेम रहेगा, टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, और रूट थ्री का सेम रहता है root three minus four upon four है यहाँ नीचे, और ये कितना है टू रूट थ्री, और यहाँ कितना हो जाएगा वन रूट थ्री, तो रूट थ्री सेम इसमें भी, और तो ये कितना हो जाएगा three root three plus four. अब देखिए यहाँ तक सॉल्यूशन हो सकता था इसका, लेकिन यहाँ क्या है देखिए डिनोमिनेटर में इरेशनल नंबर रूट तीन है, तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में इरेशनल नंबर नहीं होना चाहिए। तो हम इसको हटाने के लिए क्या करेंगे, इसको रैशनलाइज। रैशनलाइज कैसे करते हैं, जो डिनोमिनेटर में जो साइन होता है उसके अपोजिट साइन से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हैं। तो three root three minus four, three root three minus four, इससे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे।
अब देखिए क्या बनेगा ये, A minus B, A minus B, आपको पता है कि A minus B, A minus B, इसकी अगर दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है मल्टीप्लाई में, यानी ए माइनस बी का क्या बन जाएगा ये होल स्क्वायर। और नीचे देखेंगे तो A plus B, A minus B, ये क्या होता है A plus B, A minus B क्या हो जाता है A square minus B square. तो ये दोनों आइडेंटिटी इसमें लगेंगी, तो ऊपर क्या लगेगी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों में सेम साइन है और दोनों टर्म मल्टीप्लाई हैं तो पावर दो हो जाती है, यानी three root three minus four का होल स्क्वायर अपॉन यहाँ क्या हो जाएगा A square minus B square, यानी थ्री रूट थ्री का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। अब ए माइनस बी का होल स्क्वायर का होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता क्या है A square plus B square minus two A B, यानी अब इसको ओपन कैसे करेंगे, ए स्क्वायर यानी थ्री रूट थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर माइनस टू, ए कितना है थ्री रूट थ्री और बी कितना है फोर, ये हो जाएगा ऊपर वाला जो न्यूमरेटर वो ओपन हो जाएगी आइडेंटिटी से अपॉन, अब इसका स्क्वायर यानी थ्री का स्क्वायर नाइन, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। अब ऊपर क्या बनेगा इसमें थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा थ्री प्लस फोर का स्क्वायर कितना होगा सिक्सटीन, और four three three into two six, six की फोर से twenty four root three upon ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्सटीन। तो अब इसमें न्यूमरेटर में क्या बनेगा नाइन थ्री जा twenty seven plus sixteen plus twenty four root three upon twenty seven में से सब्ट्रैक्ट करेंगे सिक्सटीन को तो हो जाएगा इलेवन। अब इसमें क्या बचेगा न्यूमरेटर में ट्वेंटी सेवन और सिक्सटीन को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा forty three plus twenty four root three upon eleven. अब देखिए हमने न्यूमरेटर से इरेशनल नंबर को हटा दिया है तो अब ये इसका एक्चुअल आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये समझ में आया होगा। इसके बाद अगला पार्ट है five cos square sixty plus four secant square thirty minus tan square forty five. Cos square thirty, यहाँ देखिए हमने रखी ना कोस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, तो कोस सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी five into one by two और कोस का square plus four secant thirty, secant thirty कितना होता है सीकेंट थर्टी की वैल्यू होती है टू अपॉन रूट थ्री, यानी टू अपॉन रूट थ्री का square minus tan forty five कितना होता है वन, वन का स्क्वायर अपॉन डिनोमिनेटर में क्या है sine square thirty, sine thirty की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू इसका स्क्वायर प्लस कोस थर्टी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू और उसका स्क्वायर। तो ऊपर क्या बनेगा इसमें वन बाई टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फाइव है, वन बाई टू का स्क्वायर कितना होगा, वन बाई फोर, यानी five by four plus four into two का स्क्वायर कितना होगा, फोर, रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा, three minus one upon one by two का square one by four plus root three by two का square three by four equal to किसके होगा, five by four plus four की फोर से मल्टीप्लाई कितनी होगी, sixteen upon three minus one upon, यहाँ नीचे क्या आएगा, एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा फोर वन प्लस थ्री। फिर गाइस क्या करेंगे, अब ऊपर वाले का क्या लेंगे, एलसीएम, एलसीएम कितना आएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व एलसीएम आएगा, फोर को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे कितना आएगा, थ्री, थ्री के मल्टीप्लाई फाइव से करते हैं तो कितना हो जाएगा, फिफ्टीन, इसका डिवाइड करेंगे तो फोर, और फोर की सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर माइनस ट्वेल्व, और अपॉन में क्या है, वन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फोर अपॉन फोर, ये कैंसिल हो जाएगा तो ये वन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ कितना हो गया अब, ट्वेल्व, सिक्सटी फोर में से फिफ्टी, फिफ्टीन प्लस सिक्सटी फोर में से ट्वेल्व जाएंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी टू अपॉन ट्वेल्व, यानी फिफ्टी टू प्लस फिफ्टीन कितना हो जाएगा, सेवन सिक्स अपॉन ट्वेल्व, यानी सिक्सटी सेवन अपॉन ट्वेल्व, ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। I hope.